So our third chapter is, अपना जो थर्ड चैप्टर है उसका नाम क्या है? FIBRE TO FABRIC. ठीक है, FIBRE TO FABRIC ये हमारा चैप्टर नंबर थर्ड है। इसको हमें बहुत ही ध्यान से पढ़ना है क्योंकि इसमें बहुत छोटी-छोटी चीजें हैं जिन पे हमें फोकस करना है। ओके, अगर मैं सबसे पहले बात करती हूँ फाइबर की, कि यहाँ पे जो फाइबर वर्ड लिखा है इसका मतलब क्या होता है। तो फाइबर का मतलब क्या होता है, अगर मैं हिंदी में बात करूँ तो इसको हम लोग बोलते हैं एक तरीके से रेशा। ठीक है, तो आप फाइबर की डेफिनेशन क्या दोगे कि a fine thread from which cloth is made. Okay, एक बहुत पतला सा वो धागा जिससे क्या बनते हैं, कपड़े बनते हैं, आप उसको क्या बोलोगे? फाइबर बोलोगे। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे फाइबर की बात करती हूँ तो जो फाइबर होता है मेनली वो दो टाइप का होता है। कौन कौन सा? एक जो हमारे पास फाइबर होता है वो फाइबर होता है नेचुरल फाइबर, और जो दूसरे टाइप का फाइबर होता है वो हमारा कौन सा फाइबर होता है? Synthetic fibre. ओके, तो fibres are of two types, कौन कौन से? One is natural fibre and another one is synthetic fibre. Okay, तो हमारे फाइबर दो टाइप के होंगे, एक हमारा होगा नेचुरल फाइबर, एक हमारा होगा सिंथेटिक फाइबर। जो नेचुरल फाइबर है that is naturally, it means कि या तो वो हमें प्लांट से मिलेगा या फिर वो हमें कहाँ से मिलेगा स्टूडेंट्स, एनिमल्स से मिलेगा। ओके, तो नेचुरल फाइबर है वो हमें कहाँ से मिलता है? Obtained from plants and animals. Okay, जबकि जो हमारा सिंथेटिक फाइबर है वो हमारा क्या है, मैन मेड है। और ये हमें किससे मिलता है? ये हमें जो भी केमिकल्स हैं, हम इंडस्ट्रीज में क्या करते हैं, जैसे हम सुनते हैं ना सूती कपड़ा वस्त्र उद्योग, और फॉर एग्जांपल जहाँ पे वूलन वगैरह के क्लॉथ्स बनते हैं, तो जो जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं, जितने भी उद्योग हैं, उनमें क्या होता है, किसी ना किसी केमिकल का यूज होता है और उस केमिकल को यूज करके कौन से फाइबर्स बनाए जाते हैं, सिंथेटिक फाइबर। ओके, अब मैंने बोला नेचुरल फाइबर्स, तो नेचुरल फाइबर या तो मैंने बोला कि हमें प्लांट से मिलते हैं या फिर मैंने बोला कि हमें एनिमल से मिलते हैं। तो कौन से वो फाइबर हैं जो मुझे प्लांट से मिलेंगे और कौन से वो फाइबर्स हैं जो मुझे एनिमल्स से मिलते हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर मैं बात करती हूँ प्लांट से मिलने वाले फाइबर्स की, तो मेनली आपने सुना होगा कॉटन। ओके, जो सूती आप बोलते हो ना कॉटन, कॉटन है, जूट है।
जिससे हमारी बोरियां बनती हैं। जैसे मान लीजिए हम लोग घर में फूड ग्रेन्स ले आए हैं, जैसे हमने गेहूं ही खरीद लिए, ओके, और मान लो एक पल के लिए हमारे पास मेटल बिन नहीं है, तो हम क्या करते हैं, उनको बोरियों में डालकर रख सकते हैं। तो जो कॉटन है, जूट है, ये सब हमें कहाँ से मिलती है स्टूडेंट्स? प्लांट से मिलती हैं। ओके, जबकि अगर मैं एनिमल्स की बात करूं तो एनिमल्स से हमें क्या-क्या मिलता है? सिल्क मिलती है और वूल मिलती है। ओके, जो हम डिटेल्ड स्टडी करेंगे वो हम ये नहीं करेंगे कि कॉटन जूट हमें कैसे मिलेगा। जो हम डिटेल्ड स्टडी करेंगे वो हम करेंगे सिल्क और वूल की, कि एक्चुअली अगर हमें वूल चाहिए तो सबसे पहली बात तो कौन-कौन से एनिमल्स हैं जो हमें वूल देते हैं। सेकंड चीज हमें ये देखनी है कि हमें वूल मिलेगी कैसे। क्या डायरेक्टली जो एनिमल है उसकी बॉडी पे वूल है, क्या हम उसको काट लेंगे और फिर उसे क्लॉथ्स बन जाएंगे? तो नेवर, कभी भी नहीं। तो हम इसका पूरा प्रोसीजर जो है वो बहुत डिटेल में पढ़ते हैं। बट आपको मैं सिर्फ जस्ट नॉलेज के लिए सिल्क का बता देती हूँ। सिल्क जो है वो हमें एक इंसेक्ट से मिलती है and the name of that insect is silk worm. Okay, जो सिल्क वॉर्म होता है हिंदी में हम उसको क्या बोलते हैं? रेशम का कीड़ा। ये रहता कहाँ पे है? So you all know that कहाँ पे रहता है ये? मलबेरी लीव्स में। जो शहतूत का पेड़ होता है ना, उसमें पत्तियां होती हैं, आपको पता ही है। तो उन पत्तियों में ग्रीन कलर का होता है सिल्क वॉर्म और वो वहां पे रहता है। ओके, मतलब क्या करता है वो? पत्तियों की फीडिंग करता है और साइज में ग्रो, मतलब बढ़ता जाता है, ग्रो करता जाता है। सिंथेटिक फाइबर्स के अगर मैं आपको कुछ एग्जाम्पल याद करवाऊं, आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल्स याद रखने हैं, आपको ये नहीं याद करना है कि वो बनेगा कैसे। तो सिंथेटिक फाइबर्स की एग्जाम्पल हैं लाइक रेयॉन है, ओके, नायलॉन है, ठीक है, थर्ड इज पॉलीएस्टर। जैसे हमारा पॉलीएस्टर है, ये भी एक टाइप का क्या है, synthetic fibre, and acrylic. So these four are synthetic fibre. ये जितने भी चारों जो हैं ये क्या हैं, हमारे सिंथेटिक फाइबर्स हैं जो ह्यूमंस ने बनाए हैं, जो मैन मेड हैं। ओके, अब अगर मैं बात करती हूँ, यहाँ तक तो मैंने बोल दिया कि जो हमारे सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं ये क्या होते हैं, नेचुरल फाइबर होते हैं, ये क्या होते हैं। अब मैंने आपको बताया कि two important animal fibres are, अभी अभी मैं आपको बताती हूँ कि दो इंपॉर्टेंट एनिमल फाइबर्स कौन-कौन से हैं जिनके बारे में हम स्टडी करेंगे, डिटेल्ड स्टडी करेंगे। तो कौन-कौन से हैं स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था कौन-कौन से, One is silk and another one is wool. तो एक है हमारा वो है वूल और दूसरा कौन सा है हमारा सिल्क। ओके, अब अगर मैं बात करती हूँ वूल की, ठीक है, सबसे पहले मैं वूल पढ़ाती हूँ, देन उसके बाद मैं आप लोगों को क्या बताऊंगी, सिल्क बताऊंगी। सबसे पहले मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ वूल, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहली बात कि जो वूल है वो हमें मिलता कहाँ से है, तो मैंने आपको बताया कि wool is obtained from animals, कि जो वूल है वो हमें ऑब्टेन्ड होगा, वो हमें मिलेगा कहाँ से मिलेगा स्टूडेंट्स, एनिमल्स से। ओके, सेकंड चीज, जो वूल है वो हमारा सबसे ज्यादा यूज करने वाला एनिमल फाइबर है। तो it is the most commonly used animal fibre. क्या है ये सबसे ज्यादा यूज होने वाला एनिमल फाइबर है जिसको हम सबसे ज्यादा यूज करते हैं। तो it is the most commonly used animal fibre. Okay, then अगर मैं उसके बाद थर्ड पॉइंट की बात करती हूँ तो वूल आपको जो भी मैं नोट डाउन करवा रही हूँ आप नोट डाउन करेंगे उस चीज को। थर्ड पॉइंट अगर मैं आपको वूल के बारे में बताती हूँ तो मैंने ये तो बोल दिया कि एनिमल्स से मिलता है, ओके, बट एनिमल्स की ये प्रेजेंट कहाँ होगा, ऊपर प्रेजेंट होगा, नीचे प्रेजेंट होगा, पाँव पे प्रेजेंट होगा, सिर्फ हाथ पे प्रेजेंट होगा, ये तो हमें नहीं पता है। तो स्टूडेंट्स जो वूल होती है वो जो हमारी बॉडी होती है एनिमल्स की, उस पे हेयर्स प्रेजेंट होते हैं और उसी हेयर से हमें क्या मिलती है, वूल मिलती है। तो अगर आप वूल के बारे में थर्ड पॉइंट नोट डाउन करोगे तो आप क्या नोट डाउन करोगे, that wool is a soft, सबसे पहली बात तो बहुत ही मुलायम होती है, वेवी, या फिर आप अगर आपको वेवी याद नहीं रहता है आप कर्ली हेयर लिख लीजिए, मतलब घुंघराले बाल। ओके, जो क्या करते हैं, कवर करते हैं। किसको कवर करते हैं, which covers the body of a sheep. जो शिप होती है उसकी बॉडी को जो कवर करते हैं वो क्या करती है, कवर वूल करती है। वूल होती कैसी है, सॉफ्ट होती है, ठीक है। एक्चुअली जो शिप होती है उसकी जो बॉडी पे बाल प्रेजेंट होंगे ना, वो आपने भी नोटिस किया होगा, थोड़े घुंघराले घुंघराले होते हैं। ओके, जो क्या करते हैं, जो शिप की बॉडी होती है उसको कवर करके रखते हैं, उसको ढक कर रखते हैं। अब आपको पता है कि शिप की बॉडी को कवर क्यों करना है, शिप की बॉडी को कवर इसलिए करना है ताकि वो क्या रह सके, प्रोटेक्ट रह सके, बच के रह सके। जैसे आप लोग पहनते हो ना, जब सर्दी आती है तो विंटर्स में वूलन के क्लॉथ्स पहनते हो, राइट? क्यों पहनते हो? क्योंकि आपको सर्दी लगती है। तो लाइक वाइज शिप को भी सर्दी लगती है, वो बेचारी स्वेटर तो पहनती नहीं है, लेकिन अपनी बॉडी के ऊपर जो हेयर्स हैं वो उसको क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। तो जो उसके हेयर है वही क्या है उसके लिए जो हम कपड़े पहनते हैं वो है। ओके, थर्ड अगर मैं बात करती हूँ तो क्या होगा, देखो because of the waviness of wool, कहता है मैंने अभी अभी बताया कि जो वूल होती है उसमें क्या होता है, वेवीनेस होती है। वेवीनेस मतलब एक तरीके से घुंघरालापन होता है। तो अगर वेवीनेस होगी तो उसकी वजह से जो वूलन के क्लॉथ्स बनते हैं स्टूडेंट्स, जो वूलन के फैब्रिक्स बनते हैं, उनमें क्या होता है, ग्रेटर बल्क होता है। आप मतलब एक तरीके से ये सोच लीजिए कि एक रास्ता है वो आपके लिए बहुत आसान है जाना जाना, क्योंकि वो सीधा है, और एक रास्ता है जो आपके लिए टेढ़ा है। तो अगर आप टेढ़े रास्ते पे जाओगे तो मे भी आपको थोड़ी प्रॉब्लम्स आएंगी। ओके, तो आप हो सकता है कि वहां छोटी-छोटी गली है तो आप नहीं निकल पाओगे। तो लाइक वाइज जो हमारी SHEEP की बॉडी पे हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, वो हेयर्स जो होते हैं वो बहुत टेढ़े मेढ़े होते हैं, घुंघराले होते हैं। तो ये जो एयर होती है उसको ट्रैप करके रखते हैं, पकड़ कर रखते हैं। क्या कि because of the waviness of wool the woollen fabrics, क्या because of the waviness of wool the woollen fabrics, जो हमारे जो भी गर्म कपड़े होते हैं, वूलन के फैब्रिक्स होते हैं, उनमें जो बल्क होता है वो क्या होता है स्टूडेंट, ज्यादा होता है। किसके बजाय, देन कॉटन फैब्रिक्स, बजाय कि कॉटन के कपड़ों के, सूती कपड़ों के। ओके, एंड ये क्या कर सकते हैं, इसीलिए ट्रैप कर सकते हैं, पकड़ कर रख सकते हैं ज्यादा से ज्यादा एयर को, ज्यादा से ज्यादा हवा को। आप, आपको समझ में क्या आया? देखो वापस अगेन मैं रिपीट कर देती हूँ, किसी बच्चे को नहीं समझ आया हो वो समझ लेना। क्या कि because of the waviness of wool, ऊन है, ठीक है, ऊन की जो घुंघरालापन होता है उसकी वजह से क्या होगा कि जो भी हमारे ऊन से बने हुए फैब्रिक होते हैं, जो भी ऊन से बने हुए कपड़े होते हैं, उनमें जो बल्क होगा वो क्या होगा, ज्यादा होगा कॉटन फैब्रिक्स की बजाय। तो वो क्या करके रख सकते हैं, एक्चुअली बल्क ज्यादा होगा तो आप ये समझ सकते हो कि एक तरीके से टेढ़े मेढ़े होते हैं। तो ये क्या करके रखेंगे, अपने अंदर से एयर को बाहर नहीं जाने देंगे, बल्कि उस एयर को क्या कर लेंगे, पकड़ लेंगे, ठीक है। सो इसकी वजह से जो वूलन फैब्रिक्स हैं वो आपको क्या रखते हैं, आप वूलन फैब्रिक सर्दियों में ही पहनते हो ना, तो आपको वो क्या रखते हैं स्टूडेंट, गर्म रखते हैं, वार्म रखते हैं। सो इसकी वजह से क्या होगा, due to this Due to this the woolen fabrics keeps us, the woolen fabrics keeps us warm. कहता है ये हमें गर्म रखते हैं। कब गर्म रखते हैं? ड्यूरिंग विंटर सीजन। ओके, जब भी हमारी सर्दियां आती हैं तो पता है सब बोलते हैं मम्मी स्वेटर निकाल दीजिए। क्यों? क्योंकि आपको प्रोटेक्शन करना है अपना, आपकी बॉडी को ठंड लगती है। ओके, तो आप क्या करते हो, वूलन के फैब्रिक्स पहनते हो, क्योंकि वूलन के फैब्रिक आपको गर्म रखते हैं। ओके, गर्म क्यों रखते हैं वो भी मैं आगे बताऊंगी। ओके, अभी अगर मैं उस पर लग गई तो आपको जो बीच का है वो नहीं समझ आएगा, तो मैं आपको आगे बताती जाऊंगी कि गर्म क्यों रखते हैं। देन अगर मैं बात करती हूँ तो एक्चुअली जो वूल होती है वो हमें मिलती कहाँ से है? तो स्टूडेंट जो वूल होती है वो हमें कहाँ से मिलती है? जो शिप होती है। ठीक है, आपने भेड़ देखी होंगी, काफी बच्चों ने देखी होंगी, काफी ने नहीं देखी होंगी। तो जो शीप होती है उस पे हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, उन हेयर्स से हमें क्या मिलती है? वूल मिलती है। तो wool is obtained from the hairs of the sheep. कि जो वूल होगी वो हमें कहाँ से मिलेगी? जो शिप के बाल होंगे वहां से हमें क्या मिलेगी स्टूडेंट्स? वूल मिलेगी। ओके, एक्चुअली होता क्या है कि जो शिप है हम उसकी जो बॉडी के बाल होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ समर सीजन में काटते हैं। क्यों? क्योंकि अगर हमने विंटर सीजन में काट लिए तो उससे क्या होगा कि हमारी जो शिप है वो सरवाइव ही नहीं कर पाएगी। क्यों? क्योंकि जो बाल है वो उसको ढकने का काम करते हैं। ओके, लेकिन अगर हमने उसकी कवरिंग इरेज कर दी है, हमने उसकी कवरिंग रिमूव कर दी है, तो जो शिप है वो बेचारी सरवाइव नहीं कर पाएगी और वो मर जाएगी। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, जो वूल के हेयर कट करते हैं तो हम वूल के हेयर कट कौन से सीजन में करेंगे स्टूडेंट्स? समर्स में। ओके, ताकि मान लीजिए अगर शिप है और अगर उसके ऊपर वो मान लीजिए हेयर्स नहीं भी हैं तो भी वो इजीली क्या कर सकती है, सरवाइव कर सकती है। ओके, अब हम पढ़ते हैं कि कौन-कौन से एनिमल्स हैं जो हमें वूल देते हैं, जिनसे हमें वूल मिलती है। तो एनिमल that yields वूल। तो स्टूडेंट हमें कौन-कौन से एनिमल्स ऐसे होते हैं, कौन-कौन से पशु ऐसे होते हैं जिनसे हमें वूल मिलती है। तो कौन-कौन से होंगे बच्चों? सबसे पहला जो होता है वो आपको याद रखना है शीप। देन अगर मैं बात करती हूँ goat, okay, yak, camel, and llama. Okay, तो ये जो हमारे जितने भी एनिमल्स हैं, शिप है, गॉट है, याक है, CAMEL है, LLAMA है, इन सबसे हमें क्या मिलती है? वूल मिलती है। ओके, एक्चुअली क्या होगा कि जो हमारे वूल यील्डिंग एनिमल्स होते हैं उनकी बॉडी पे क्या होती है? एक थिक कोट होती है, एक मोटी परत होती है। किसकी? हेयर्स की। तो क्या होते हैं कि जो भी हमारे वूल यील्डिंग एनिमल्स होते हैं, मतलब जो हमें वूल देते हैं, जो हमें ऊन देते हैं, उनकी बॉडी पे क्या होती है? एक बहुत मोटी परत होती है। किसकी परत होती है? Bear a thick coat of hairs. Okay, कि जो बाल होते हैं उनकी परत होती है उनकी बॉडी पे, बालों की परत होती है उनके शरीर पे। किसके शरीर पे होते हैं? जो एनिमल्स हमें क्या देते हैं? वूल देते हैं, जो एनिमल्स हमें ऊन देते हैं। ठीक है, तो एक्चुअली जो वूल यील्डिंग एनिमल्स होते हैं, मैंने आपको अभी बताया ना कि मैं ये बताऊंगी कि वो गर्म कैसे रखते हैं। सबसे पहले क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया कि जो हेयर्स होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं? ट्रैप करके रखते हैं। किसको ट्रैप करके रखते हैं? बहुत सारी एयर को। Okay, and students, as you all know that air is a bad conductor of heat. I hope ये बात सभी को क्लियर होगी that air is a bad conductor of heat. कि जो एयर होती है वो हीट की बहुत बैड कंडक्टर होती है। बैड कंडक्टर मतलब हमें किसी से, मान लीजिए हमारी लड़ाई हो रखी है, ठीक है, तो ना हम उसको अपने घर में आने देंगे ना जाने देंगे, आने नहीं देंगे तो जाने कैसे देंगे। तो वैसे ही एयर है, इसकी भी हीट से लड़ाई रहती है हमेशा। ये एयर जो है ये बैड कंडक्टर है। इट मीन्स ये है कि अगर ये बैड कंडक्टर है तो ये अपने में से एयर को ना तो बाहर आने देती है, सॉरी हीट को, और ना अंदर आने देती है। इट मीन्स कि ये हीट को ना तो अपने अंदर से पास होने देगी, मतलब ना अंदर आने देगी बॉडी के, और ना ही बाहर जाने देगी। तो आप क्या बोल सकते हो कि एयर इज ए पुअर या air is a bad conductor of heat. तो अगर एयर बैड कंडक्टर है तो इसकी वजह से क्या होगा कि ये जो हीट होती है बॉडी की उसको लॉस्ट नहीं होने देगी, मतलब बाहर नहीं निकलने देगी। और जब बाहर नहीं निकलने देगी तो उसकी वजह से क्या होगा कि हमारी जो बॉडी है वो क्या रहती है, वार्म रहती है। तो आप क्या लिखोगे students, so the air trapped इसीलिए जो एयर फंसी हुई रहती है, किसमें फंसी हुई रहती है? एयर में फंसी हुई रहती है। वो क्या करती है? इन एनिमल्स को बचाती है। किससे बचाती है? वो बचाती है स्टूडेंट कि उनकी जो बॉडी की हीट है वो लॉस्ट ना हो। तो ये क्या करती है? प्रिवेंट्स देयर बॉडी, क्या करती है? Prevents their body heat from being lost. Okay, ये क्या करती है कि इनकी जो बॉडी की हीट है उसको नहीं बाहर जाने देती and keeps them warm in winter. और ये क्या रखती हैं इनको? सर्दियों में बिल्कुल गरम गरम रखती हैं। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा सभी को। क्या कि सबसे पहले क्या होता है स्टूडेंट, हमने पढ़ा कि वो एनिमल्स जो हमें वूल देते हैं, लाइक शिप है, गोट है, याक है, CAMEL है और LLAMA है। ओके, अब मैंने आपको बताया, बहुत इजी सा है, बस थोड़ा सा फोकस करके समझना है कि जो वूल यील्डिंग एनिमल्स होते हैं उनकी जो बॉडी होती है उस पे क्या होती है, एक हेयर्स, बहुत सारे हेयर्स की परत होती है, बालों की परत होती है। ये हेयर्स क्या करते हैं, ये बहुत सारी एयर को, बहुत सारी हवा को अपने अंदर पकड़ कर रखते हैं। अब अगर एयर ट्रैप रहती है, क्यों पकड़ कर रखते हैं? क्योंकि अगर एयर ट्रैप रहेगी तो एयर जो है वो बैड कंडक्टर होती है हीट की, तो ये हीट को लॉस नहीं होने देगी, बाहर नहीं जाने देगी। उसकी वजह से ये जो एनिमल्स हैं ये सर्दियों में भी क्या रहते हैं स्टूडेंट्स, गरम गरम रहते हैं। ओके, अब अगर मैं बात करूं तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ इनके बाल हैं वो एक ही बार काटते हैं। So this is why the hair of these animals is removed only once in a year. Okay, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि जो बाल होते हैं वो एक ही बार काटते हैं। तो the hair of these animals, ये जितने भी एनिमल्स हैं इनके जो इनके जो भी बाल हैं, the hair of these animals, क्या जो भी एनिमल्स हैं इनके जो हेयर्स होंगे वो क्या होंगे, is removed only once in a year, removed only once in a year. सिर्फ और सिर्फ हम साल में एक बार काटते हैं, वो भी सिर्फ कब काटते हैं, जब हमारी गर्मियां बिल्कुल स्टार्ट हो जाती हैं। गर्मियों के स्टार्टिंग तक हम क्यों काटते हैं, क्योंकि अगर मान लीजिए हमने बिल्कुल गर्मियों की एंडिंग में काटे तो जो बाल हैं शिप के वो बेचारे सर्दियों में नहीं आएंगे, और जब नहीं आएंगे तो हमारी शिप है वो कोल्ड की वजह से मर जाएगी, वो सरवाइव नहीं कर पाती। जैसे हमें काफी बार गर्मी लगती है ना, तो हम भी क्या कर देते हैं कि बाल गंजे करवाया हूँ, मम्मी बोलती है ना गंजे हो जाओ गर्मी नहीं लगेगी।
यही बात जो है ये शिप के साथ भी है कि अगर उसकी बॉडी पे बाल रहेंगे तो वो बहुत गर्म फील करेगी, बट अगर हम उसके बाल काट लेंगे तो उसे बहुत ठंडा ठंडा सा फील होता है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, जैसे ही समर सीजन की शुरुआत होती है, जैसे ही गर्मियों की बिगनिंग होती है, वैसे ही हम क्या कर देते हैं, इनके हेयर्स को रिमूव कर देते हैं। जैसे ही विंटर्स आएंगी इनके हेयर्स क्या कर पाएंगे, वापस ग्रो कर पाएंगे। ओके, एक बार मैं आपको पिक्चर शो कर देती हूँ कि जितने भी एनिमल्स हैं जिनसे हमें वूल मिलती है ये दिखते कैसे हैं। ओके, ताकि आपको थोड़ा सा ये लगे कि हाँ हमने देख लिए हैं। एक्चुअली ये दिखाने का पर्पस सिर्फ इतना है कि आपको ये पता रहे कि हाँ ये ये एनिमल्स हमने देखे थे और ये वो एनिमल्स हैं जिससे हमें वूल मिलती है, अदरवाइज तो आप लोग भूल जाओगे। ठीक है, देखो ये है स्टूडेंट्स हमारे वो एनिमल्स जिनसे हमें वूल मिलती है। कौन कौन से, देखो ये रही शिप, शिप पे देखो कितने बड़े बड़े हेयर्स प्रेजेंट हैं। ओके, इन्हीं हेयर से हमें क्या मिलती है, यहाँ पे वूल मिलती है। गोट, गोट पे भी हेयर्स प्रेजेंट है, याक पे भी है, CAMEL, LLAMA एंड ALPACA. ये जितने भी छह के छह एनिमल्स हैं इनसे हमें क्या मिलती है स्टूडेंट्स, वूल मिलती है, ऊन मिलती है। जस्ट एक बार मैं आपको बता देती हूँ पढ़ के, ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे, इवन आपको बुक से पढ़ने की जरूरत भी ना पड़े। सो, देखो क्या होता है, सबसे पहले यहाँ पे एक्चुअली कट रही है थोड़ी सी लाइन, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ कि the wool, the wool yielding animals, मैं यहाँ पे जस्ट लिख रही हूँ the wool yielding. So the wool yielding animals have a thick coat on their body. जो हमारे वूल यील्डिंग एनिमल्स होते हैं उनकी जो बॉडी होती है उस पे एक मोटी परत होती है बालों की, ठीक है, जो इनको क्या रखती है, गर्म रखती है। कब? ड्यूरिंग कोल्ड विंटर सीजन, जब सर्दी होती है तो ये क्या रखती है, इनको गर्म रखती है। अब मैंने आपको बताया सेम वही चीज, क्या कि the hair, जो बाल होते हैं या जो वूल होती है वो क्या करते हैं, ट्रैप से लोट ऑफ एयर, कि अपने अंदर बहुत सारी एयर को पकड़ कर रख सकते हैं। And air is a poor conductor of heat, जो एयर होती है, जो हवा होती है, ये क्या है, हीट की बहुत ही पुअर कंडक्टर है। अगर पुअर कंडक्टर है तो क्या होगा कि जो एयर है वो The air trapped in hair, कि जो भी एयर हमारी हेयर्स में ट्रैप हो गई है, वो जो एयर है वो जो इनकी बॉडी है उससे हीट को लॉस नहीं होने देगी। तो prevent their body heat from being loss to cold surrounding, मतलब जो सराउंडिंग्स हैं उनमें इसको लॉस नहीं होने देगी हीट को, और इसीलिए इनको क्या रखती है ये, सर्दियों में भी ये गरम गरम रहते हैं। तो दैट इज वाई हम क्या करते हैं, जो हेयर्स होते हैं उनको सिर्फ और सिर्फ एक ही बार रिमूव करते हैं। कब रिमूव करते हैं? जब हमारी गर्मियां स्टार्ट होती हैं, बिल्कुल गर्मियों के बिगनिंग में। ओके, सो वूल जो है ये हमारी मोस्ट कॉमन है जो हमें ऑब्टेन्ड होती है, शिप से मिलती है। हम क्या, मैं आपको बता रही हूँ, ये आपको नोट डाउन करना है सब कुछ। क्या कि सबसे पहले काफी इंडिया के जो पार्ट्स हैं उसमें क्या की जाती है, शिप्स को पाला जाता है। वो सिर्फ क्यों पाला जाता है? सिर्फ और सिर्फ क्या करने के लिए, वूल लेने के लिए। ओके, क्या किया जाता है स्टूडेंट, इंडिया के काफी पार्ट्स में भेड़ों को पाला जाता है, शिप को पाला जाता है। क्यों पाला जाता है? क्योंकि हमें क्या चाहिए, वूल चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ ब्रीड्स हैं शीप की, वो बताई हुई है एंड क्वालिटी बताई हुई है, एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है, so you have to learn, ये आपको याद रखना ही रखना है, आगे फ्यूचर में भी काम आएगा। देखो सबसे पहली जो हमारी ब्रीड है वो है लोही। ओके, इससे जो वूल मिलती है वो हमें बहुत अच्छी क्वालिटी की मिलती है एंड कौन सी स्टेट में मिलती है तो राजस्थान और पंजाब। देन अगर मैं सेकंड बात करती हूँ तो रामपुर बुशहर, इससे जो हमें वूल मिलती है, जैसा कि मैंने बोला ना कि वूल या तो ब्राउन होगी या ब्लैक होगी, ओके, या क्रीमी होती है। तो रामपुर जो नाम की ब्रीड है उससे हमें कैसी वूल मिलती है स्टूडेंट, ब्राउन। ओके, और ये उत्तर प्रदेश और हिमालय प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में। तीसरी अगर मैं बात करूं तो नाली, इससे हमें कारपेट वूल मिलती है। कारपेट वूल मतलब काफी, जब हम क्या करते हैं कारपेट्स लेकर आते हैं तो काफी कारपेट्स में वूल प्रेजेंट होती है। ठीक है, तो कारपेट वूल हमें किससे मिलती है? नाली से। राजस्थान, हरियाणा और पंजाब, इन तीन स्टेट्स में ये जो ब्रीड है ये आपको मिलेगी। फोर्थ अगर मैं बात करती हूँ बखरवाल की, तो जो बखरवाल स्पीसीज होती हैं वो जैसे शॉल नहीं ओढ़ते, जैसे हम लोग सर्दियों में शॉल ओढ़ते हैं ना, तो हमें वो बखरवाल ब्रीड से मिलते हैं, मेनली जम्मू एंड कश्मीर। जो मारवाड़ी है, आप इसको मारवाड़ी भी बोल सकते हो, इससे जो वूल मिलेगी ना वो हमें कॉर्स वूल मिलेगी। कॉर्स वूल का मतलब है बहुत ही मोटी जो वूल होती है ना वो मिलती है।
किस स्टेट में मिलती है? Mainly Gujarat. And finally Patanwadi जो है ब्रीड, ये किसके लिए? ओजरी। जैसे काफी लोग स्वेटर्स वगैरह को नहीं वो करते हैं तो ओजरी में यूज होती है, बहुत अच्छी क्वालिटी की वूल है। और ये किस स्टेट में मिलती है? गुजरात में। आपको ब्रीड के नाम, जो ब्रीड्स के नाम है वो लर्न करने हैं, क्वालिटी वूल की कौन सी है एंड स्टेट याद करनी है। ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो देखो हमारे पास स्टूडेंट क्या होता है, सबसे पहले मैंने आपको बता दिया। अब क्या होता है कि जो हमारी हेयर स्किन होती है शिप की, उस पे मेनली दो टाइप के फाइबर्स होते हैं। क्या कि जो हमारी हेयर स्किन होती है किसकी, शिप की, उस पे क्या होते हैं, टू टाइप के फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं। कितने टाइप के फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं? टू टाइप्स के फाइबर्स। कौन कौन से फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं? हेयर स्किन जो होती है शिप की, उस पर टू टाइप के फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं एंड दैट फाइबर्स आर, ये जो फाइबर्स हैं ये कौन कौन से होंगे स्टूडेंट्स? एक जो होते हैं वो हमारे होते हैं coarse beard, okay, and second जो हमारे होते हैं वो हमारे होते हैं कौन से? Fine soft under hair, okay, fine soft under hair, मतलब ये पतले भी होते हैं और बिल्कुल जो स्किन होती है उससे बिल्कुल पास रहते हैं, बिल्कुल स्किन के क्लोज रहते हैं। ओके, आपने क्या देखा कि जो हमारी शिप की हेयर स्किन होती है उसमें मेनली दो टाइप के फाइबर होते हैं, एक वो जो मोटे होंगे और दूसरे वो जो पतले भी होते हैं और सॉफ्ट भी होते हैं, जो बिल्कुल हेयर जो स्किन है उसके पास होते हैं। अब मान लीजिए हमें ये वाले हेयर्स चाहिए, ये वाले हेयर्स मैंने कहा कि मुझे नहीं चाहिए, तो क्यों ना मैं एक ऐसी पेरेंट स्पीसीज ले लूं जो सिर्फ और सिर्फ मुझे ये वाले हेयर्स दे, तो मेरे लिए कितना इजी काम हो जाएगा। ओके, क्योंकि एक्चुअली जो हमारे ये वाले हेयर्स है मेनली इससे ही वूल प्रिपेयर की जाती है। ओके, तो काफी बार क्या होता है कि जो कुछ स्पीसीज होती हैं वो हमें सिर्फ ये वाले हेयर्स देती हैं, ये वाले हेयर्स वो हमें नहीं देती। तो हम क्या करते हैं, सेलेक्टिव ब्रीडिंग करते हैं। सेलेक्टिव ब्रीडिंग मैं आपको जस्ट एक बार हिंदी में बता देती हूँ। सेलेक्टिव ब्रीडिंग में क्या होगा कि हम एक ऐसी पेरेंट की स्पीसीज चुनते हैं, एक ऐसी माँ बाप की प्रजाति चुनते हैं जो हमें, जो बच्चे आएंगे उस शिप से उसमें सिर्फ और सिर्फ ये वाले हेयर्स होंगे।
जो कोर्स बियर्ड हेयर है वो उसमें प्रेजेंट ही नहीं होंगे। तो सेलेक्टिव ब्रीडिंग की आप डेफिनेशन क्या दोगे? देखो सेलेक्टिव ब्रीडिंग होती क्या है, ठीक है। सो स्टूडेंट्स अगर मैं बात करती हूँ सेलेक्टिव ब्रीडिंग की, तो आप सेलेक्टिव ब्रीडिंग को कैसे डिफाइन कर सकते हो? दैट द प्रोसेस, एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें क्या होगा, सेलेक्टिव ब्रीडिंग को आप कैसे डिफाइन करोगे कि द प्रोसेस, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें आप क्या करते हो, सेलेक्ट करते हो। किसको सेलेक्ट करते हो? चुनते हो। किसको चुनते हो? एक शिप को चुनते हो। किसके लिए? फॉर ऑब्टेनिंग, क्या लेने के लिए? फॉर ऑब्टेनिंग स्पेशल करेक्टरिस्टिक्स। आप क्या करते हो, ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें आप क्या करते हो, शिप को सेलेक्ट करते हो। आप शिप को सेलेक्ट क्यों करते हो? ताकि आप क्या कर सको, जो उसके करेक्टरिस्टिक्स हैं। कौन सी करेक्टरिस्टिक्स? कि आप मतलब उससे जो फाइन थिन हेयर है सिर्फ वही ले सको, आपको जो मोटे वाले हेयर्स हैं वो मिले ही ना। तो the process of selecting sheep for obtaining special characteristics, special characteristics in their offspring. Okay, कि जो वो शेप बच्चों को गिव राइज करेगी उसमें सिर्फ और सिर्फ कौन से हेयर होंगे? थिन हेयर होंगे। Okay, such as soft under hair, such as soft under hair. और इसी प्रोसेस को आप लोग क्या बोल देते हो? इज कॉल्ड सेलेक्टिव ब्रीडिंग। इसी को आप क्या बोलते हो? सेलेक्टिव ब्रीडिंग बोलते हो। ओके, तो ये थी हमारी सेलेक्टिव ब्रीडिंग की डेफिनेशन कि एक ऐसा प्रोसेस जिसमें आप क्या करते हो, एक शिप को चुनते हो। क्यों चुनते हो? क्योंकि आपको उससे कुछ स्पेशल करेक्टरिस्टिक्स चाहिए अपने ऑफस्प्रिंग में। तो स्टूडेंट आज की क्लास हम लोग यहीं स्टॉप करते हैं, आगे का मैं आपको कल करवाऊंगी।